नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari अध्यापक के इस YouTube चैनल पर। दोस्तों, बिहार में इतनी बड़ी शिक्षक भर्ती आई है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स की इसमें जॉब लगने की संभावना उतनी ही ज्यादा है। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें जॉब मिलेगी, बहुत सारे स्टूडेंट्स का सपना भी पूरा होगा, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट गलती क्या कर रहे हैं, जो अदर स्टेट वाले स्टूडेंट हैं, जो बिहार के स्टूडेंट हैं, वो फॉर्म भरने में ही गलती कर दे रहे हैं। जब आप फॉर्म भरने में ही गलती कर दोगे तो आपका फॉर्म ही रिजेक्ट हो जाएगा, आपका एडमिट कार्ड ही नहीं आएगा। तो सारी चीजें बड़े ध्यान से भरनी है। और जो अदर स्टेट वाले हैं, जिनका CTET पास है, जिनका CTET पास नहीं भी है, उनको किस तरह से फॉर्म भरना है, किन किन चीजों का ध्यान रखना है और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, वो सारी बातें आज की इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा। इस वीडियो को शुरुआत से लेकर एंड तक पूरा देखिएगा। यहां पर बहुत सारे स्टूडेंट गलती कर रहे हैं कि CTET का जो सर्टिफिकेट है वो मांगा जा रहा है। जब आप बीपीएससी का फॉर्म भर रहे हो तो CTET का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, CTET की मार्कशीट अपलोड नहीं करनी है। जब आप CTET क्लियर कर लेते हो तो CTET का सर्टिफिकेट और CTET की मार्कशीट दोनों आपके डिजी लॉकर में आती हैं और उसमें से आपको केवल सर्टिफिकेट नंबर और सर्टिफिकेट ही अपलोड करना है। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर किसी भी स्टूडेंट को डाउनलोड करने में सर्टिफिकेट मार्कशीट डाउनलोड करने में दिक्कत आ रही है तो इस पर मैंने अलग से वीडियो बनाई है। यूट्यूब पर आप सर्च करोगे कि how to download CTET marksheet and certificate by Sarkari अध्यापक, चैनल का नाम नाम लिखेंगे तो मेरी वीडियो आ जाएगी, उससे आप डाउनलोड करके देखना, आपका डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखना सर्टिफिकेट चाहिए। और लैंग्वेज की बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि लैंग्वेज क्यों नहीं पूछ रहा है जब हम फॉर्म भर रहे हैं, तो लैंग्वेज पूछ नहीं रहा है कि हम हिंदी भरेंगे, उर्दू में एग्जाम देंगे या बांग्ला, तो इसकी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। जब आपके सामने एग्जाम पेपर आ जाएगा तो उसमें ऑप्शन आ गया आ, आएगा आपका लैंग्वेज सेलेक्ट करने का, तो वहीं डायरेक्ट सेलेक्ट करके आपको लैंग्वेज करनी है। जितनी भी अदर स्टेट वाले स्टूडेंट हैं, हिंदी भाषा वाले स्टूडेंट हैं, उनको सबको हिंदी वहीं करनी है, इसलिए इसके लिए कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। सर्टिफिकेट नंबर आपको डालना है और जिसके पास सर्टिफिकेट नंबर नहीं है उसको एन ए नॉट एप्लीकेबल डालना है। ठीक है, ध्यान रखना, सर्टिफिकेट नंबर डालो या फिर एन ए डालो। बहुत सारे स्टूडेंट गलती कर देते हैं टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट वगैरह में, मार्कशीट में सीरियल नंबर और बहुत सारे वो नंबर अलग अलग जो गलत नंबर डाल देते हैं। सर्टिफिकेट नंबर लिखा होता है हर जगह, सीरियल नंबर अलग होता है, सर्टिफिकेट नंबर अलग होता है, मार्कशीट नंबर अलग होता है, तो सर्टिफिकेट नंबर ही डालना है आपको फॉर्म भरते टाइम।
और जैसे आप फॉर्म भरेंगे अदर स्टेट वाले, तो वहां पे क्या है, टाइमर का बच्चे बहुत बोल रहे हैं कि टाइमर आ रहा है कि पंद्रह मिनट आपको दिए जा रहे हैं, उसमें ही आपको केवल फॉर्म भरना है, वहां पर टाइमर है और उससे ज्यादा आपको टाइम नहीं मिलेगा। तो सारी चीजें आपको पहले से ही कैलकुलेट करके रखनी है कि टेंथ क्लास में मेरे कितने सब्जेक्ट थे, कितने मार्क्स थे, कितने परसेंटेज थे, सारी चीजें लिख के रख लेनी है। उसके बाद ही फॉर्म फिल करना स्टार्ट करना है और आराम से फॉर्म भरना, गलती मत करना। टेंथ की, टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट और बीएड बीटीसी का सर्टिफिकेट भी उसमें मांगा जा रहा है, तो वो सारी चीजें ध्यान से भरनी है आपको। टेंथ का सर्टिफिकेट नंबर और इश्यू डेट, जैसे आप कोई भी सर्टिफिकेट लेंगे तो उसमें इश्यू डेट लिखी रहती है, आप देखना ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट वगैरह आपको मिला होगा, मार्कशीट होगा, तो उसमें इश्यू डेट लिखी रहती है। तो इश्यू डेट सर्टिफिकेट में नीचे की साइड या फिर ऊपर की साइड जहां भी लिखी है, तो इश्यू डेट भी आपको डालनी है और सर्टिफिकेट नंबर भी आपको डालना है फॉर्म भरते टाइम। CTET सर्टिफिकेट या तो नो कर देना या फिर एनए कर देना, या तो सॉरी नो नहीं करना है, सर्टिफिकेट नंबर डाल देना या फिर एनए कर देना, ठीक है। और बिहार अदर स्टेट वाले हैं तो बहुत सारे बच्चों का डाउट ये भी है कि अदर स्टेट से हैं हम, तो डोमिसाइल अदर स्टेट का चाहिए कि नहीं चाहिए, तो बिल्कुल कुछ नहीं चाहिए। जब आप लोग फॉर्म फिल करोगे तो वहां वो अपने आप से पूछ लेगा कि आप बिहार के निवासी हैं, तो यस और नो करना है। नो कर दोगे तो अपने आप कुछ नहीं मांगेगा, यस कर दोगे तो वहां पर आपको बिहार का सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के, अपलोड करने के लिए बोलेगा, तो वो आप अपलोड कर देना। तो छोटी छोटी चीजें हैं, अगर फॉर्म भरने में और भी कोई दिक्कत है, अदर स्टेट वालों का कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा, उस पर मैं वीडियो भी जरूर बनाऊंगा। तो पहले अच्छे से फॉर्म भर लीजिए, फिर हम इसकी तैयारी भी स्टार्ट करेंगे सरकारी अध्यापक चैनल पर, ठीक है दोस्तों। ये छोटी सी वीडियो थी, आ, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को सब लोग लाइक करेंगे और सारे ग्रुप्स में सब फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना, ठीक है। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।